class 9 का एग्ज़ाम है, मैं बहुत दिनों, दिनों से वीडियो नहीं डाल रहा था। तो 9 का जो पेपर है ये एनुअल पेपर है। जो मैथ्स का कल पेपर होने वाला है वो मैं 2023 का पेपर दे रहा हूँ, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पेपर, बिल्कुल बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में यहाँ से क्वेश्चन आएगा। अब बात जाहिर सी है, बात मानना है तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। अब ये MCQ पहले सोल्व कराता हूँ, 45 मार्क का MCQ, ओके, MCQ 45 मार्क्स का, 45 मार्क वाला MCQ। देखिए पहला क्वेश्चन है जे শুদ্ধ উত্তরটি বাছি উলিওয়া, माने the b x equal to zero then the value of the x is, x का वैल्यू क्या होना चाहिए था, x का वैल्यू बी एक्स अगर 0 है तो x का वैल्यू क्या लेने से 0 होगा। X का वैल्यू अगर हम b पकड़ता हूँ तो b स्क्वायर हो जाएगा, माइनस बी पकड़ने से 0 हो जाएगा, इधर माइनस बी रहने से प्लस माइनस माइनस तो माइनस होने से माइनस बी दिया जा सकता था 0, तो इसका आंसर 0 ही होगा। Okay, 0, option number A is the right answer. फिर भी डाउट हो रहा है तो मैं एक बार, तो आंसर वही होगा, हम ए, ए नंबर 0 लेने से इसका वैल्यू 0 हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन नंबर बी, अ, दो नंबर क्वेश्चन, the value of,
लाल।
ये क्वेश्चन भी आप लोग को बना लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, दो नंबर क्वेश्चन, तीन नंबर जिस तरह बहुत, अ, इजी सवाल है, बहुत ही वेरी मतलब सिंपल। बोला है जे a number when reduce by 5% becomes, uh, 133, what is the number. मतलब एक नंबर किसी संख्या में 5, अ, परसेंट घटाने पर 133 मिलता है, 5% घटाने पर 133 मिलता है, संख्या क्या है। तो देखिए ऑलरेडी कोई भी संख्या 100% होता है, तो 5% रिड्यूस कर दिया 95%, 95% का वैल्यू दे के रखा है 133, यानी 100% का पूछ रहा है तो हम एक्स पकड़ लिया तो ये ऊपर जाएगा। तो ऐसा एक सिस्टम होता है क्रॉस मल्टीप्लाई, तो 100 ऊपर चला गया, मतलब यहाँ पे 100 हो जाएगा, ठीक है, और डिवाइड बाई देना है 95 से। तो मैं सॉल्यूशन करता हूँ एक बार, ठीक है। 133 इंटू हंड्रेड डिवाइड बाई 95, अगर मैं इसको काटाकुटी किया 5 से, अम, 5 से कर, किया जा सकता है, फाइव टू जा टेन जीरो, फाइव से फाइव वन जा फाइव, फाइव नाइन जा, अब ये 19 से कट जाएगा, नाइनटीन, अ, बीस, अ, बीस क्या होना, पाँच बार छः बार, अ, छः बार नौ चौका छ-, नौ छक चौ, नौ बजे उधर, नौ सात तीस, सात बार में चला जाएगा, ये सात बार में चला जाएगा, मतलब ये नाइनटीन सेवन जा one thirty three, nineteen seven जा वन थर्टी थ्री, तो बचा seven into twenty, that means सात को बीस से इंटू कर दो तो सेवन इंटू ट्वेंटी कितना होता है, seven into twenty one forty, okay, one forty option number A right answer. तो इस तरह बनाना है बिल्कुल। निम्न में से कौन सा अपरिमेय संख्या है, इरेशनल नंबर। देखिए हाँ, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है। अम, ये टेन का स्क्वायर है, ये फोर का स्क्वायर है, ये रेशनल है, ये भी रेशनल है। अ, अगर इसका बात बोलूँ तो, अ, इसको अभी सॉल्व करके देखता हूँ। थ्री रूट थ्री, तो बारह का अगर मैं तोड़ता हूँ तो टू रूट थ्री, यस, ये भी इरेशनल है, अ, ये रेशनल है, ये वाला आंसर होगा option number C, option number C is the right answer. Okay, irrational number, अपरिमेय संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन, परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार होता है। हम्म, परिमेय संख्या का दशमलव पर-, प्रसार होता है, शांत होगा, न शांत न शांत ऐसा नहीं होगा, शांत अथवा अनावश्यक आवर्ती, शांत अथवा आवर्ती ये नहीं होगा, न शांत ये नहीं होगा, हमेशा शांत, शांत अथवा अनावश्यक ये हो सकता है। Option number C, option number C is the right answer. द्विघात वाला, अ, द्विपद जिसमें पावर टू हो, पावर टू हो, पावर टू ये वाला है, option number D, option number D is the right answer. Okay, power two हो। वैल्यू ऑफ, ये दिखाई नहीं दे रहा है, दिखा दे रहा हूँ अच्छी तरह। The value of x equal to five x minus four x square plus three when the x minus one, x का वैल्यू अगर माइनस वन धरा जाए तो हमारा सोल्यूशन कितना निकल के आएगा। माइनस वन धरने से ये होगा माइनस फाइव, माइनस वन धरने से ये होगा, उम, फोर, अ, मतलब प्लस का फोर, अ, ये होगा, अ, थ्री, थ्री, तो ये सेवन हो गया, सेवन में से पाँच चला गया, टू बचा, तो ओनली टू, ओनली टू तो बच रहा है, नहीं है तो गलती हुआ होगा कहीं पे, हम्म, थोड़ा फिर से वेरीफाई किया जाए। Minus one is equal to minus five, यहाँ पे माइनस वन का होल स्क्वायर तो प्लस, ओ ये भी माइनस फोर, ए प्लस थ्री, अच्छा अच्छा, तो minus minus, अ, प्लस नाइन, नाइन में से तीन चला गया, छः, ओनली छः, ओनली, अ, माइनस माइनस प्लस मतलब माइनस नाइन, और इधर हो गया plus three, minus six answer कहीं पे है क्या? Yes, option number C is the right answer. Okay, तो इस तरह करके सॉल्यूशन देना है बिल्कुल। <clears throat> कौन सा बिंदु वाई एक्स पे, अ, स्थित है, तो, अ, ये तो ग्राफ का है, सिक्स पॉजिटिव में जाता हूँ, एक्स में चला गया, ये one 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 one, yes, option number C right answer again. हाँ, निम्न बिंदु में कौन सी एक्स अक्षर नहीं, ये तो देता ही है हमेशा, अच्छा क्वेश्चन है। हाँ, समाधान, तो इसको मैं समाधान कर ही लेता हूँ। अगर मैं x का वैल्यू जीरो लेता हूँ तो टू वाई का वैल्यू टू आएगा क्या, माइनस टू उधर जाके पॉजिटिव हो जाएगा, x का वैल्यू जीरो तो ये तो जीरो हो गया, और y का वैल्यू टू लेता हूँ तो टू टू फोर नहीं हुआ, ये लेता हूँ टू, x का वैल्यू टू लिया, दो, y का वैल्यू जीरो तो जीरो हो गया, नहीं x का वैल्यू लेता हूँ फोर, माइनस y का value zero, minus zero four, yes option number C is the right answer. मैं बस अपना माइंड में सॉल्यूशन करके बोल रहा हूँ, ठीक है।
ये बहुत थोड़ा सा अब प्रैक्टिस करने से ये सब आ जाता है। यदि एक त्रिभुज का कोण যদি এটা ত্ৰিভুজৰ কোণৰ মাপৰ অপর দুটি কোণৰ মাপের সমষ্টি সমান হলে एक त्रिभुज यदि एक, मैं बना रहा हूँ बस, यदि एक त्रिभुज का एक कोण अन्य दो कोणों के योगफल के बराबर होता है त्रिभुज होगा। एक त्रिभुज का योग बोला है, if one angle of a triangle is equal to sum of other two angle then the triangle is, मैं आप यहाँ पे डेमो दिखाता हूँ, ट्रायंगल बना लेता हूँ। एक त्रिभुज का एक कोण, एक त्रिभुज का एक कोण अन्य दो कोणों के योगफल के बराबर होता है, मतलब 16 है तो ये योगफल के बराबर होता है, मतलब ये 40 भी हो सकता था, ये 20 भी हो सकता था, ऐसा भी है कि ये 60 हो गया। तो ये तो मतलब ऐसा हुआ कि सम अधिक कोण समबाहु इक्वल, तो अनइक्वल ट्रायंगल हो गया। अच्छा ये आप लोग निकाल लीजिएगा, <clears throat> आंसर भी कमेंट करना है। सो क्वेश्चन दिखाता हूँ, टाइम नहीं है, एग्जाम सामने है, बनाना आपको है। ये बहुत इजी था, चलिए बना देता हूँ। In a triangle A B C, A B C, A B C एक ट्रायंगल है, A B equal to B C, A B B C के बराबर है। <clears throat> Angle B equal to 70 degree, ये 70 है तो ये भी 70 होगा, ठीक है, किंतु जब दोनों बराबर है तो ये होगा ना, सात सात चौदह, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस तो हो गया, वन एट्टी से वन फोर्टी चला गया, कितना बचा 40। Then angle A, angle B 17, angle B will be 70। इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा दिया था, एक्चुअल में आंसर ये होगा। अच्छा चलिए बना, आपको ये सब सोल्व करना है, ठीक है। क्वेश्चन मिल चुका है, बहुत बढ़िया है, बिल्कुल टिकटॉक ऐसा क्वेश्चन आएगा, ठीक है, बिल्कुल। अच्छा क्वेश्चन বিলাক সকলে সমাধান কৰিবা। এটা वृत्त, एक वृत्त का सबसे बड़ा जीवा क्या होता है, ये बोल देता हूँ, कुछ कुछ मैं बोलते जाऊँगा, যিবিলাক জানো মই দেখি সেইটো হ'ব <clears throat> diameter, option number C, C होगा। <clears throat> एक समकोण त्रिभुज का आधार 8 सेंटीमीटर है, कर्ण 10 सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। आधार 8 सेंटीमीटर, मतलब ऐसा दिया है कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये तो समकोणी त्रिभुज, समकोणी त्रिभुज है, भूमि कितना है 8, ये है 10, तो area is equal to right angle triangle का एरिया का फॉर्मूला, राइट एंगल ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला है तो फॉर्मूला होगा A B divide by two. A B मतलब, अ, ऐसा होगा कि eight into ten divide by two, that means two four जा चालीस। आंसर है क्या? Yes, option number B, B होगा। तो कुछ कुछ आराम से बन जाएगा। Next question, the surface area of a cube whose equal to three centimetre is, एक घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा जिसका किनारा तीन सेंटीमीटर है? क्वेश्चन बढ़िया है, ये सब मिल जाएगा, नेट में भी मिल जाएगा, आपको सर्च करना। मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, नेट से भी आप आंसर निकाल सकते हैं। ओके, और इसमें रेंज पूछा है, range of data, range of data that means highest number minus lowest number. Highest number कितना है यहाँ पे इस लाइन में? अगर हाईएस्ट नंबर মানে সবাতকে বেশি নাম্বাৰখিনি চাব, ডাঙৰ নম্বৰটো, ডাঙৰ নম্বৰটো হ'ব থাৰ্টি টু और लोएस्ट नंबरখিনি হ'ব एट। अगर थर्टी टू से एट चला गया मतलब ट्वेंटी सिक्स आंसर निकल के आ गया। तो range of data option number A. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हम्म, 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 हम्म। उसे फिलिंग the blanks है। ये, ये वाला क्वेश्चन कितना अच्छा है, फिफ्टी परसेंट को भिन्न में बदलो, भग्नांश प्रकाश करा। Fifty by hundred that means fifty one, fifty one जा फिफ्टी, फिफ्टी और फिफ्टी टू जा माने वन बाई टू, बस यही, यही सही लिखना था। सिंप्लीफाई সৰল কৰা बहुत वेरी इंपॉर्टेंट। প্ৰমাণ কৰা যে বৃত্তৰ সমান যদ্দুটি কেন্দ্ৰৰ সমান কোণ उत्पन्न करे। ये वाला एक ठो क्वेश्चन आता है, हमेशा आता है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक बस क्वेश्चन दिखाऊंगा, थर्टी नाइन क्वेश्चन तक चल रहे हैं हम लोग, अभी चालीसवें नंबर पे आ चुके हैं। हाँ, ये भी बनाना था। उसके बाद फोर्टी टू नंबर है, फोर्टी थ्री है। इसके बाद ये वाला तो बताया गया था, इजी है। क्वेश्चन बहुत बढ़िया बनाया गया है एग्जाम में, देखा जाए तो। ये सब आप कहीं पे ट्यूशन कर रहे हैं तो वहाँ से सॉल्यूशन कर लीजिए, मेरा टाइम नहीं है क्योंकि मुझे पेपर पेन चाहिए सॉल्यूशन करने का। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और कोई वीडियो चाहिए तो हमें ज़रूर कमेंट।